बच्चो आज हम कक्षा आटवी में एक तश्विर के दो पहलू इस पाठ का धेन करेंगे इस पाठ की कुछ जानकारी हमने पहले भी ली है जैसे कि इसके लेकक है कनयालाल मिश्र जिनका उपनाम प्रभाकरजी भी है तो कनयालाल मिश्र जिनोंने एक कहानी लिखी है उस कहानी का नाम है एक तश्विर के दो पहलू एक ही कहानी है लेकिन बंदर के रवये में आया परिवर्तन इस कहानी के मादिम से दिखाया गया है जैसे बंदर जब जंगल में स्वतंत्र थे उस वक्त का उनका तरीका और परतंत्र जब उन्हें बंदी बनाय गया उस वक्त उनका परिवर्तन स्वभाव परिवर्तन इसके उपर प्रकास डालने का प्रयास लेकक कनयालाल मिश्र जीने किया है तो पन्ना नंबर 49 कहानी का नाम है एक तश्विर के दो पहलू इस पार्ट में लेकक ने बंदरों के प्रसंग द्वारा स्वतंत्रता यवं परतंत्रता के फलसरूप प्रानियों के स्वभाव परिवर्तन पर प्रकाश डाला है जब बंदर संगल में स्वतंत्र थे तब उनमें पारस्परिक प्रेम का भाव था और जब उन्हें गाड़ी में बंद कर लिया जा रहा था तो वे ही क्रोदवेश होकर एक दुसरे को घायल कर अपना रोश प्रकाट कर रहे थे वानरी ने अपने बच्चे को दूद्न पिला कर उसे काट लिया था परतंत्रता प्रानियों के स्वभाव की आकरमक यवम कुर बना दीती है देखो यहां पे संग्सेप में लेकक महाशेजी कहते हैं कि परतंत्रता के माध्यम से बंदरों के रहाय में कैसा परिवर्त नाता है वह एक दुसरे के उपर कैसा आपना रोश प्रकट करते है बंद्वानरी ने अपने बच्चे को दूद्न पिला कर उसे काट लिया इस प्रकार उनके स्वभाव में परिवर्तन आता है आकरमकता जाती है और कुर्वता आती है आगे मैं एक जंगली नागरिक हूं खाता पिता और जीता हूं नगर में पर जीने का रस मुझे मिलता है जंगलों से खेतों से उपवनों से जीलों से परवतों से जंगल में बैटकर प्रकुर्ते के साथ मिलकर बाते करना हसना खेलने मेरे जीवन का एक खास शोक है यानि मुझे अच्छा लगता है देखो कहते हैं लेकर कि मैं एक जंगली वेक्ती हूँ खाता पिता जीता हूँ नगर में लेकिन जीने का रास्ता तो मुझे कहा मिलता है जंगलों से खेतों से खेत खलियानों से उप्वनों से यानि बेगिचों से जीलों से परवतों से मैं हस्ता खेलता मेरा जीवन का एक शोक पूरा करता ह मेरे मित्रों में और परिवार में ऐसे भी लोग है जो मुझे मेरे इस स्वभाव के कारुन घुमक करके थे और ऐसे भी है जो सीधे सीधे मुझे आवारा करके थे उन लोगों की तरक शेली संक्षिप में यह है अरे भाई उटो उटो बैटो चार सात्यों में मित्रों में यह कर भी जो अपने को अकेला मौसुज करें उससे अधिक अभागा यहने उससे कहिए अभागा विखती दुसरा कोई नहीं होगा तो वे इस तरह हसते हैं कि जैसे मैंने आजीब बात कहिए हो देखो इसी जंगल में गूमने के वज़े से उनके मत्र परिवार के लोग कहते हैं क मैं गुमक्कड हो मैं सीदे सीदे मुझे ग using कर दें कि भी आवा रहा हूँ यहीं बात मुझे आ कि जिसी नहीं लगती फिर मैं केता हूं अरे भाई ऊटो बैटो चार सातियों में मीत्रों में क्या यह जंगल में आके लिए जा पड़े उने समझने को मैं करता हूं कि जंगल में जाकर वी जो आपने आके लोगी को नहीं होगा तो वे यहासते वे कहते हैं मैंने आजीब बात कही हो जंगलों में घूमना या यू कहू कि नित नहीं जंगलों में घूमना मेरा सबावा देको मैं नित्तिनियम से यूही क्या करता हूं जंगलों में घूमता हूं ये मेरा सबाव हूँ उस दिन घूमने निकला तो जा निकला बंदुरों के बाग में यहां सेकड़ों बंदर रह वे क्या खाकर जी या पनप रहे मैं नहीं जानता पर हां मंगलवार की दिन नगर के दो चार पुरानी विचारों की सज्जन्या आते हैं इन्हें हनमान का रूप समच्चने और गूड़ अवश्य खिला जाते हैं देखो जैसे मैं गुमकड़ हूँ गूमने आता हूँ उस्वस्ट मैंने यह देखा कि बैए दो चार वेक्ती शहर से नगर से आते हैं और वो बंदरों के जिने वो हनमान का रूप समच्चते उन्हें चेनवें आया और गूड़ खिलाते हैं पता नहीं उन्हें उससे लोग पर के वजह से उनको लोग पुश्राइब नीचे और आगे ऊपर जाने के बाद भी क्या फल मिलेगा बहु है पर यावश्च है कि यहां का वानर दलने तो मनुष्यच्च रखता है है और नहीं भय रखता है कि यह जो वानर है वो मनुष्यक रखते हैं ना को मनुष्य का म्दॉर पासमें बंदकर हिलस आ गया मैं इन पर बंदरों का वान अर का एक दूसरी के प्रति प्रेम देख कर उधोर chef मैं एकक्रुक्ष के चाया में बैड़ गया और सनस्कूरूत का मालती मादों परने लगा देंड़ और रकी कि चाया मैं बंदरों को देखते देखते हैं और संस्कूरूत का किताब जिसका नाम है मालती मादो पढ़ने लगा अद्बूत रचना है यानि आश्चरजनेक रचना है पढ़ते पढ़ते अकस्मात अने एकायक मेरा ध्यान वान्रों की ओर चला गया वे आपने ही राग में मस्तते वे आपने ही धुन में मस् प्रक्ष के नीचे कुछ वानर शिश्व आपस में खेल रहे थे एक शिश्व नहीं छोटे वानर एक बच्चा दुसरे की पीट पर चलने लगा तो तीसरे ने उसकी पूंच पकड़कर खिच लिए जिसकी पूंच खिची गई थी उसने उलटकर खिचने वाले कान काट लि देखो एक बच्चा दुसरे की पीट पर चलने लगा तो तीसरे ने उसकी पूंच पकड़कर खिच लिए जिसकी पूंच खिची गई थी उसने उलटकर खिचने वाले कान काट लिया देखो यह चित्र में दिखाए दिया एक पणना नमबर पचास पर एक बच्चा पास के छोटेशे उर्क्ष से नीचे उत्रा और उसने इन खेलते बच्चों में से एक का मूं चूम लिया धेको एक वानर का चोटा सा बच्चा प्रक्षिशे नीचे उत्रा और उसने इन खेलते बच्चों में से एक का मूँ चुम लिया उस छोटे शुष्यों ने भी उसका मूँ चुम नाप चाहा पर अपनी लगुता के कारण वो असपड़ रहा लगुता इने छोटा पन छोटा था उससे इसलिए वो असपड़ रहा उसका मूँ चुम ने में दो तिन बच्चे ने ये बात भापली भापली यानि जान ली समझ में ली और उस बड़े बच्चे को बल पुर्वक पकड़ धर्ती पर लिटा दिया चोटे शुषु ने ये देखा तो उसने लोटकर तड़ा तड़ उससे चार बार चुमा और पेट पर एक मीटी कटोती भी काटी देखो जैसे ही उस बड़े बच्चे ने बलपुर्वक उसे लिटा दिया गया शीशुने यह देका छोटे शीशेन है तो वह नीचे लोटकर उसने तड़ा तड़ चार वार उस बच्चे का मुह चुमा और फिर पेट पर एक मीटी कटोती भी काटी अब फुदक फ तावेर भाग किया हो उसने खरने क्या एक को गुदगुद आ कराने इसे खुझाया प्यार में हार भी जीत है जीत है बीयार में हार Ideail टिद और श्य Jour tenha सामराजीं आ जागया चारोर सरस्ता 법र सब्सक्राइब कर् uwरस्त उटका मुह जहार बच्चक का साम्राज चार लग या में चोड़ाने का प्रयातन कर रही था वे अ çek दूशरे नीचे noveकर एक हो दूश इसके नीचे अनलमा आपने को उस हुषाने का प्रयातन प्रयास कर रही थी ये खुलब चमिपल्ण चन्चल तके कारण वें सेमें ब्लेयार स्वू क्यान की चेस्टा में थे माजब तक एक को सुलाने का प्रेत्म करती तब दूसरा उठकर दोड़ता और जब वह दूसरे की और दोड़ती तो पहला अपनी बाल किड़ा आरंब कर देथा कि ज़ंसे तयसे तब वह एक को हात में दबोज पाती तब तक दूसरा उसकी कमर पर उसे धराशाय करने के वीक्पल कर अतिनतर और साय पर्ण प्रेत्म में जुड़ कखी पर के मुख मंदल पर जुझलाहट का कोई चिन में ता इतनी पर गुस्टा नहीं था चारो और प्रेम का ही सामराज चाया वो था पशु उपादिवाले इस वानर जीवन से मैं बहुत प्रभावित हुआ और इस वानर रोका जंगल में जो सामराज था चाया वो था उस पशु उपादिवाले उस वानर जीवन में मैं बहुत प्रभावित परस्पर कितना प्रेम है मैंने सूचा कि इनका जीवन कितना सरल है न इर्शा न द्वेश न दुसरों को गिरा करश्वें आगे बढ़ने की पतित भावना पतित याने नीचा पंदिकानी की भावना प्रकुर्ति की पुनित गोद में यह अलग ही अपनी दुनिया बसाए बै मैं कवी के कल्पित जगह से कपीयों की इस प्रथेक्ष दुनिया का तुमनात्म ग्रॉंचन करता हुआ मैं अपने फिजय में के वहर करता हुआ मैदा दिरे घर के ओर चल रहा था अपने ही विचार धुन में विचार वाटिका में विचार करते हुए में विहार याने चलता हुआ अपने विहार करता हुआ दीरे दीरे घर के ओर आ रहा था अचानक कही पास ही वानर दल की क्रोध भरी खोंकों ने मुझे अपनी ओर आकरशित क् वानर की बड़ी क्रोध भरी आवाज ने खोकोन याने चीक ने मुझे आकसित क्या आके उपर उठा मैंने जो दुरुष्य देखा उसने मुझे स्थब्द कर दिया मैं आवा कर गया जैसे आके उठा कर मैंने उपर उठा मैंने जो दुरुष्य देखा उसने मुझे बंद थे एक जालीदार गाड़ी में 50-60 वाहनर बंद थे सभी के मुकमंडल पर क्रोध की कटोरता का टांडव कर रही थे सभी के मुकमंडल पर याने चेरे पर कटोरता याने क्रोध की आवाज टांडव कर रही थे वे एक दुसरे को फाड़ खाने को तयार थे एक दुसरे को काटते थे फाडते थे चीकते थे सभी घायल थे सभी शुब्द थे मेरे कहने पर गाड़िवान ने गाड़ी ठरा दी मैंने हाथ क्या तो गाड़ी ठरा दी गाड़िवान ने बताया यह सुन्दरपूर से पकड़कर हरिद्वार के जंगलों में बेज़े जा रहे यह सुन्दरपूर जंगल से पकड़कर इन्हें मैं हरिद्वार की जंगलों में बेज रहे मैं और भी पास आकर उने और गोर से देखने लगा देखा एक वानर शुशु जिसके सुखे मुख पर भूख की दीनता बरस रही थी एक छोटे शुशु वानर जिसके सुखे मुख पर भूख की दीनता बरस रही थी याने उनसे बड़ी भूख लगी थी और उससे वो बड़ा ही दीन लग रहा था दूद पेने की इच्छा से अपनी माता की गोद की ओर बड़ा, उसे भूख को व्यक्वल होने के बाद्यम से वो अपनी दूद पेने के वज़े से माता की ओर गोद की ओर बड़ा, पर समिप आते ही माता ने उसे नोचना प्रारम कर दिया, जैसे वो बच्चा दूद पेने क कुछ भी प्रभाव नहीं हुआ से भरोष के वज़े से बच्चा चलब रहता पर मा के रुधैपर उसका कुछ भी प्रभाव संयोग system in आत्रूतो के साथ जैसे इसने पहला से देखा था मात्रूतो का एक पैशाचीकता का एक स्वयंयोग देखने को मुझे कभी आउसर्ने मिला था मेरी आंतरात्मा काफ़े इसके से मैं डर रहा था बच्चे को अपनी मां कैसे नोच रहें खरोच रहा रहें उसे धूर धकल रहें मैं उससे अधिक देखने का साहस कर सका और इसे मैं अधिक देखने का साहस नहीं कर सकता आधा है सागर ही शुषक्ण हो गया और सागर में से धूल उड़ने लगे तो आन्यतर जल की प्राप्तिके आश्चा हम कैसे कर सकते हैं कौन मुर्क कर सकेगा मातरूतुवमें कि यदि निरदैप्टा निवास करने लगे तो जीवन में किसी स्नेय या सरल्त अविलरी की कुसमिती होने की संब्वाना कोन ग्रुसहरों करेगा देखरो यह घरी यह बंगे चलंब निहां देखरा तो मुझे अच्छा नहीं लगा मैंने घरfig संक्यत के याने जाने के लिए कहा दूर तक वांडरों की खोखों का भीशन स्वर मुझे सुनाई दे रहा था दूर तक गाड़ी जाने तक मुझे वांडरों की खोखों की आवाज सुनाई दे रही थी का यह दुरुच्षय मेरे पूरुआ परिलक्शित दुरुषय के बिलकुल प्रतिक्रुद था पहले का जो सुकरुपी दुरुषय मैंने दिकाई दिया था पेढ़के नीजे खिल रहे बंद़ुरो का एवान यह ही मैं नहीं कहूंगा कि यह दोनों एक ही तस्वीर के दो पहलू थे मैं सोचने लगा जो प्राणी उपवन में प्रेम की पुनित प्रतिमा सरवरस्ता की सुन्दर निधी और स्निय का सागर है वही गाड़ी में बैठकर दानवता का अउतार क्रोद का ज्वाला में की तता रुदय हिंता की मुर्ति कैसे हो गए देखो जैसे मैं सोचने लगा कि वही उपवन के जब पुनित प्रतिमा सरवरस्ता से भरे वानर बंदर एक दूशरे से प्यार कर रहे थे स्निय कर रहे थे वही जब गाड़ी में स्क्राइब कर ले जाने लगे तो दानवता का आउतार होगे दानव एले राक्षेस का आउतार होगे कुरोद में कर ज्वाला मुकी की तरह रुदय हिंहिन होकर एक दुसरे को काठने लगे खरोषने लगे, नोचने लगे, माँ अपने बच्चे को दुन नहीं पिलाती थे, एक दुसरे को काटते थे वो रुदय में एक हुक उटी, स्वातंत्रिया और पारतंत्रिया में यही तो अंतर है और मेरे रुदय में एक आवाज हुई, हुक उटी, मैं जान गया कि सही में एक तश्विर के दो पहलो इस पार्ट में इस कहानी में, स्वातंत्रिया और पारतंत्रिया में तो यही अंतर है यही अंतर हमें एक तश्विर के दो पहलों इस कहानी के माध्यम से कयान नयालारमिस्र जी प्रभाकर जी ने हमारे सामने रखे है इस तरह से इस पाट का अध्येन करने के बाद कुछ कठिन शब्दार्त है, इन शब्दार्तों का हम क्या करेंगे? अध्येन करेंगे, उनकी जानकारी लेंगे, कठिन शब्दार्त, स्वभाव, स्वभाव याने प्रकूर्ती, एक प्रकार की आदत, आक्रामक, आक्रमन करने क तयार रहना गुमक्कड गुमने फिरने वाला लगुता छोटापन शेशव याने बहुती छोटा शेशव बचपन चिन्न याने निशान द्वेश याने एक दुश्रेके प्रती जल जलन आकर्षित ध्यान आपनी ओर आकर्षित करना याने खीचना आकर्षित याने ध्यान आपनी ओर खीचना कटोर्ता कड़ापन सक्ति आध्यवसाय पूर्ण याने साधना से बरे जैसे ओ छोटा शेशव बच्चा अपनी माको जमिन पर लिटाने का प्रेत्नकर यास्ता पीचिसे तांडव शिव का एक नूर्थ्य ऊग्रभाव प्रभाव याने असर पैशा चिक्ता येने कुरूरता पैशा चीकता यहने कुरूरता अंतरात्मा यहने मन स्पिरिट संभावना यहने आशा उमीद होग क्रोद का ज्वाला हुँकी बहुत अधिक गुस्वा होना इस तरह से इस पार्ट का आध्यान किया और इन पार्ट के नीचे जो कटिन शबदार ते ही इसका भी आध्यान किय यहां पर हम रुकते हैं धन्यवाद